प्राइक्टिस प्रॉब्लम्स करने वाले जो सबसे पहला प्रॉब्लम हम करने वाले हैं वह है पैलिंड्रोम नंबर होता क्या है लेट्स आपका नंबर है कोई तो एक दूसरे के बराबर नहीं याणि एक दूसरे के ईकवल नहीं है वही ही अगर आप प्रिवर्स करेंगे तो वो होगा वन्टो वन तो यह दोनों जब सेम होगा प आपको एंपूर आउटपूट वाले वीडियो में बताया था है क्या करेंगे हम बफब्र लिए लेंगे बफब्र रिडर भी आइक वाले विचार्वड रिडर और इसके अंदर आप पास करेंगे ऑनुए इनपुट च्रिम रिडर new input stream reader and system.n यह पूरा code मैं आपको बताया था input output की वीडियो में नहीं देखा हो तो देख लिजेगा उसके बाद आप लेंगे अब हमें लूप का तो थ्रोज आयो एक्सेप्शन हम लगाए नहीं थे वह लगा दिया है अब हम क्या करेंगे सबसे पहले हम लूप लगाएंगे जब तक नंबर जीरो से बड़ा है तो हम लिख लेता है उसके पहले इसको एक temporary number में भी store कर लेता है in temp equals to n अब हम temporary number को reverse करेंगे या फिर इसको आप reverse लिख लिए अच्छा हम temporary number से start करते हैं अब हम temp में इसको इसलिए store कर रहे हैं कि हम temp को modify करेंगे तो n में कोई changes नहीं आना चीए उसके लिए और हम एक reverse नाम का number भी ले लेते हैं अब हम यह क्यों ले रहे हैं आगे समझ में आगा आपको while temp is greater than 0 अब आप ले लिजे रिव प्लस इक्वेल्स टू या फिर आप ऐसे लिजे reverse इक्वेल्स टू रिवर्स प्लस अन और 10 अप यह ले लिजे रिवर्स इक्वेल्स टू रिवर्स इंटू 10 प्लस N न पॉट 10 तैम्प इक्वेल्स टू टम बाइ टेन उसके बाद आप चेंडे कीजिए if temp उक्वेल्स टू प्लस अन प्रेभ इक्वेल्स टू एक्वेल्स तू अन प्रेंट इस पैलिंड्रोम एल सब्रिंट कीजिए नॉट ये हो गया कोड अब इसको समझने के लिए आप ड्राइरन कीजिए हमारे पर ये था तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो टैम्प था हमारे पर उसके अंदर हमारा एंच टोट था कोई नमबर लेट से हमारे पास कोई नमबर है 1, 2, 1 ये N है हमारा तो टैम्प इक्वल्स टो 1 एंड रिवर्स इक्वल्स टो 0 इनिशली हमारा ये कंडिशन है 1, 2, 1 हमारा चेक होगा वाइल 1, 2, 1 इस ग्रेटर टान 0 ये स्टेटमेंट ट्रू हो गया तो अब आप क्या करेंगे ये वाला स्टेटमेंट रण करेंगे तो रिवर्स इक्वल्स टू रिवर्स इंटू 10 0 था तो 0 इंटू 10 प्लस आप करेंगे अब मैंने मॉड के बारे में आपको बताया था कि मॉड क्या करता आपका रिमेंडर दे देता है जिस भी नंबर से डिवाइट करो उसके पहले एक और चीज यहाँ पर n mod 10 नहीं यहाँ पर temp mod 10 होगा यहाँ पर भी change कर लेता है यह होगा आपका temp mod 10 तो यह होगा आपका temp mod 10 अब यह क्या करेगा आपका जो temporary नंबर है जो इदर 121 था उसको 10 से डिवाइट करेगा जो भी remainder होगा वह हमें return कर देगा हमारा remainder क्या बचा 121 by 10 is 1 तो हमारा 1 return कर दिया तो अभी reverse का value क्या होगा हमारा 1 अब हम क्या करेंगे temp को 10 से डिवाइट कर देंगे तो अब हमारा number हो जाएगा temp equals to 121 by 10 which is equals to 12 अब ये क्यों होगा क्यों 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 है again implicit type casting हा automatic narrowing casting जिसे कहते है तो अभी हमारा number temp है अब वापेश loop रहन होगा इदर तो हमारा temporary का value होगा 12 12 greater than 0 है हाँ साही है 12 is greater than 0 true अब क्या करेगा reverse equals to reverse into 10 रिवर्स क्या था पहले वन तो वन इंटु टेन प्लस आपका टेम्प मौद 10 टेम्परारी नंबर था वहारा 12 12 को मौद 10 करेंगे तो हमारा रिमेंडर 2 बचेगा तो अब टेम्परारी नंबर हो गया हमारा 1 2 12 अगें टेम्प गो टेम्प से 10 से डिवाइड करेंगे तो हमारा टेम्प हो गया 1 इदर टेम्प हो गया हमारा 1 अगें लूप उरा नोगा टेम्प की वैली 1 है तो 1 is greater than 0 अगें reverse इक्वल तो reverse into 10 हमारा last time reverse था 12 तो 12 into 10 प्लस temp mod 10, temp का value था 1, तो 1 mod 10 is 1, तो यह हमारा हो गया 121, अगें temp की value क्या होगी, अब 1 by 10, which is equals to 0, temp की value 0 होगी, अगें loop में जाएगा, अब महलब की condition check होगा, अभी 0 था हमारा इधर, last में 0 is not greater than 0, तो loop break हो जाएगा, जब loop break हो जाएगा, तो हमारा reverse का value इधर आया आपका, तो इधर हमारा reverse का value आया था, 121, 121 और n का भी value 121 था, दोनों सेम होगा, तो यह इस palindrome print कर देगा, कुरान करके देख लेते हैं, हम अपना number डालते हैं, 125, यह देखो, 125 palindrome नहीं है, तो print कर दिया, not palindrome, अगर हम चलो कोई और number ले लेते हैं, सब सेम ले लेते हैं, जब हम सारा number सेम ले ले ले, तो भी यह palindrome है, क्योंकि इसको आप reverse करेंगे, तो भी same number बने, तो यह हमारा palindrome number था, अब हम चेक करते कि कोई string palindrome है की नहीं, string str equals to br.readline, क्योंकि हमें एक string input लेना है, इसलिए br.readline, अब आप इसमें एक temporary string मना लीज़े, तो हम लिख लेते हैं, temporary string equals to str, अब आप इसमें क्या कीज़े, एक के करके आप string store करते जाए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, for int i equals to n minus 1, मैंने बताया था कि string indexing जो भी होता है, string में indexing 0 से होता है, तो आपका जो last number का, last last character का index होगा, एक string में, वो होगा आपका n minus 1, then int, उसके पहले हमने n define नहीं क्या, n है क्या, तो आप n हटा लीज़े, आप रिखिए str.length, अब ये जो function है, ये क्या करेगा, आपका, जो string का length है, वो calculate करके आपको return करतेगा, अब आप इसमें case लगाएं कि int i is greater than equal to 0, i minus minus, i minus minus क्यों होगा, क्यों हम large number से छोटे number पर जा रहें, इसे लिए वैसे क्या, अब आप लिखिए is that, str equals to temp str plus str dot care at i, अब क्या करिया, चेक कर लिजे कि, अगर temp str जो साब का, is equal to equals to str, then up, says out, is palindrome, else says out, अब यह हमारा हो गया, इसका code, let's हमारे पर जो string दिया वहा है, वो है mom, अब यह आप देखके बता सकते हो, कि यह palindrome है, अब इसको आप जब dry run करेंगे, तो सबसे पहले str dot length, यह आपको क्या return करेगा, आपका string का length, हमारा string का length 3 है, तो 3 return किया, and i का value फिर किया होगा, 3 minus 1 which is 2, अब 2 is greater than, या equal to 0, यह साही है, तो हमारा loop के अंडर एंटर करेगा, अब हमारा time string के अंदर क्या store करेगा, एक second, हमने इदर time string को define नहीं किया है, time string को हमने गलट define किया है, इदर आपका होगा, खाली ऐसे quotes, अब आपका temporary string अभी empty है, इदर आपका return करेगा, temporary string में, sorry, इदर आपका temp string के update होगा, पहले था कुछ भी नहीं, तो इदर time string नल था, तो इदर कुछ भी add नहीं होगा, plus str.carat i, अब i का value 2 था, str.carat मैंने आपको बताया था, कि यह उस particular index, जो आपने पास किया, यानि i, which is equal to 2, तो जो हमारा second index होगा, उस पर जो character होगा, वो return कर देगा, तो यह 0, 1, 2, हमारा second पर character है, m, तो temp string is m, अब क्या करेगा, वापिस run, यह repeat करेगा, उसके पहले i minus minus करेगा, तो i की value अब होगी 1, i equals to 1, तो हमारा i का value होगा 1, अब क्या करेगा, i is greater than, one is greater than equal to 0, true, तो अब इसके अंदर गूसेगा, अब हमारा temp string पहले था m, तो m plus str.carat i, i का value 1 था, str.carat i is o, तो m plus o, अब यह plus का sign आपको याद होगा, कि यह concatenate कर देता, यानि जोड देता string को, तो अब हमारा temp string है, वो होगा mo, again हमारा repeat करेगा, उसके पहले i minus minus करेगा, i की value होगी 0, 0 is greater than equal to 0, greater तो नहीं है, पर equal है, तो यह condition true होगया, loop के अंदर enter करेगा, हमारा पहले string था mo, उसमें हम add कर रहे है, str.carat 0, 0 पर हमारा m था, तो यह हमारा temp string को अंगाटनेट होगे बन गया, mo, फिर m, again हमारा i का value minus minus होगा, तो i equals to minus 1, अब हमारा यह condition false होगया, तो loop break कर जाएगा, उसके बाद, हमारा condition चेक होगा, keytm string equals to equals to str, बलेगा हाँ, तो इस palindrome print करेगा, नहीं तो not palindrome print करेगा, इसको run करते हैं, हमारा string डालते हैं, mom, ओके, तो इधर equal to equal नहीं, dot equals होगा, अब dot equals क्या गरता है, कि यह check करता है string के लिए, कि string, दो string बरावर है कि नहीं, अब इसको run करते हैं, इस palindrome print किया, अब हम इसमें run करते हैं, इधर मैंने ये, इसमें str pass होगा, अगें run करते हैं, इसको, यह होगा, आपका mom, इस palindrome, इसको आप अगें run किजाए, not palindrome, अब वही अगर आप इसको, case को change कर लिए, यह palindrome है, देखा जाया तो, पर इसका case different हो गया, तो यह आपका temp string होगा, वह आपका रहेगा, यह होगा, आपका temp string होगा, आपका जो इधर होगा, वह होगा, यह होगा, इसको अब check करना चाहिए, तो आप लिख लिए, says out, temp string, उसको आप रान किजे, अगर आप लिखे लम, तो यह दो को, यह reverse हो रहा है, तो आपको अब समझ में आ गया, कि पैलिंड्रूम string क्या होता है, इसका code हमने कर लिया, हमें factorial निकालने कोई नमबर का, factorial क्या होता है, कुछी नमबर का, अगर आप पे कोई number n दिया है, तो factorial of n, factorial of n, is equals to 1 into 2 into 3 up to n, यानि n तक सारा number जो भी multiplication होगा, वो आपका print करेगा, आप इसको कैसे करें, अब आपको किसी number का factorial निकालना तो आप क्या करेंगे, 1 से लेकर n तक loop run करेंगे, और हर एक number को multiply करते जाएंगे, और multiply करके store करेंगे, ताकि previous, अगले number को previous number से multiply कर सकते, अब आप इसमें लिखे, for int i equals to 1, comma i should be less than equal to n, comma i plus plus, इसके अंदर आप क्या कीजिए, factorial equals to factorial into n, factorial into i, अब आप अपना number, इदर print कर लिजे, factorial, इसको run करेंगे, तो अभी हमारा number 5, तो इसका factorial 120 होता है, 1 into 2 into 3 into 4 into 5 is equal to 120, अब आप इसको run कीजे 10 के लिए, तो यह हमारा इतना होया, पर अगर आप बहुत बड़ा number ले ले, let's say 50 ले ले, तो इदर 0 print करेगा, अभी 0 क्यू print किया, इसलिए किया, क्योंकि जब आप 50 तक multiply करोगे number, तो इतना जादे exit कर जाएगा कि int के range से बाहर हो जाएगा, तो उसकी जगा आप long कर लिजे, पर long में भी फिर आपका बहुत बड़ा number आप नहीं ले सकोगे, तो इदर यह देखो, आपका गलत print हो रहा है, तो इसलिए आपको अपना range का ख्यार लखना है, कि खाली आपके range में print हो, कोई number, इसका आप ध्यान रखेगा, अगर आप इसको 20 के ले रहान करो, तो हमारा number print हो रहा है, तो यह बाद आपको ध्यान रखना है, अगला हमारा है कि हमें armstrong number देखना है, अब मैं यह आपको हुमवक में दे रहा हूं, कि आप एक number armstrong है कि नहीं, वो print की, जब armstrong number क्या होता है, आपको कोई number है, 1,2,3,4, अब आपको क्या करना है, यह armstrong है कि नहीं, उसके लिए आप करेंगे, 1 की power 4, 2 की power 4, 3 की power 4, 4 की power 4, 4 plus, इसको आप add कीजे, अब यह बात आप ध्यान रखिए कि, इसको जब आप sum करेंगे, तो जो भी number आएगा, t, अगर t equals to equals to n है, t equals n, then the number is armstrong, else the number is not an armstrong number, अब इसमें catch यह है, कि जितना भी आपका n का length होगा, n का length is l, इधर 4 था तो मैंने 4 की power लिया, अगर आपका length 5 है, तो आप लेंगे, हर एक number, मलब कि हर एक digit इसका, x, हर एक digit x की power 5, तो अगर इधर रहेगा आपका number 4, 3, 2, 5, 1, तो इसका length कितना है, 5 तो आप करेंगे, 4 की power 5, प्लस 3 की power 5, प्लस 2 की power 5, प्लस 5 की power 5, प्लस 1 की power 5, इसको आप सामने का लेंगे, जो भी number आएगा, p, if p equals equals n, then the number is n, armstrong number, else the number is not an armstrong, यह आपके लिए एक homework है, बाकी अगली वीडियो में, next video में और problem करेंगे, loops के उपर, जैसे perfect number निकालेंगे, last first, capital प्रिंट करेंगे, यह सब number, यह सब problems हम आगे करने वाले हैं, और बहुत सारे patterns के भी सवाल होंगे, पहले हम basic loop, loop के उपर थोड़ा practice कर रहे हैं, फिर बाद में, जो advanced patterns हो गया रहा है, वो print करेंगे, ऐसे एक triangle के अंदर, सारे star print करेंगे, यह तो half triangle है, right angle triangle में print करेंगे, फिर एक space के साथ right angle triangle है, यह सब में print करेंगे, और भी बहुत सारे pattern के सवाल है, हम लोग सब आगे की करेंगे, लगवग आगे, 4-5 class हम खाली patterns के question के उपर practice करेंगे, और हर एक class में मैं आपको एक एक problem दे दूँगा, आप उसको try कीजेगा, और उसकी अगली वीडियो में हम लोग discussion करेंगे, कि उसका code क्या है, आज के लग बस इतना ही, बाकी सवाल solve कीजेगा, और कोई भी doubt करेंगे लुचेगा, बाई बाई